अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी Sindhi की टीचर और आज जो है वो हम चैप्टर सेहत जा उसूल जो है वो उसका कॉपी वर्क करेंगे। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि आप जो है वो पॉइंटर यूज़ कर सकते हैं आप उसकी हेडिंग्स लगाने के लिए, और बाकी तमाम काम जो है वो आप पेंसिल से करेंगे। तो सबसे पहले जो है वो हम इंडेक्स फिल करेंगे और इंडेक्स में ये आप लिखेंगे उन्वान में सेहत जा उसूल, और उसके बाद जो है सबसे पहले आप कॉलम बनाएंगे वर्ड्स मीनिंग के लिए। डेट लगा दीजिए, सेहत जा उसूल की हेडिंग लगा लीजिए, बीच में कॉलम बनाइए वर्ड्स मीनिंग के लिए। ठीक है, सबसे पहला हमारा वर्ड नंबर वन है घूमण फिरण, घूमना फिरना। वॾी, नंबर दो वॾी बड़ी। दर दरवाज़ा, दरियूं खिड़कियाँ, उस धूप, जाय जगह, कुतुब इस्तेमाल, पघर पसीना, खाधो खाना, सुठो अच्छा, रत खून। नेक्स्ट पेज पे आ जाइए। खाइण घुर्जे खाना चाहिए, काढ़े उबालना, चबाड़े चबाना, घुर्ज आहर ज़रूरत के मुताबिक, घुर्ज आहर ज़रूरत के मुताबिक, पानी पानी। दोबारा सही से देख लीजिए वर्ड्स मीनिंग को। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट पेज पे। ठीक है, यहाँ पर हमारे वर्ड्स मीनिंग हो गए। अब हम जो है वो इसके करेंगे question answers. Question number one है, अगर आपको क्वेश्चन यहाँ पे सही समझ में नहीं आ रहा तो आप बुक में से भी देख के लिख सकते हैं। सवाल जवाब पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर वन है, इंसान जे लाइ वॾी नेमत कहिड़ी आहे? इंसान के लिए बड़ी नेमत कौन सी है? इसका आंसर है, जवाब है, इंसान जे लाइ वॾी नेमत सेहत ऐं तंदुरुस्ती। इंसान के लिए बड़ी नेमत सेहत और तंदुरुस्ती आहे। इंसान के लिए बड़ी नेमत सेहत और तंदुरुस्ती है। नंबर दो है सेहत जा, क्वेश्चन नंबर टू पे देख लीजिए, सेहत जा कहिड़ा उसूल आहिनि? सेहत के कौन से उसूल हैं? इसका आंसर है सेहत जा उसूल चार आहिनि। सेहत के उसूल चार हैं। नंबर वन हवा, नंबर टू पानी, नंबर थ्री खाधो, नंबर फोर वर्जिश। ठीक है, सही से देख लीजिए क्वेश्चन नंबर वन और टू। क्वेश्चन नंबर थ्री, वर्जिश मां कहिड़ा फ़ाइदा आहिनि? वर्जिश करने से यानी एक्सरसाइज करने से क्या फ़ायदे हैं? इसका आंसर है वर्जिश सां रत जो दौरो तेज़ थींदो। वर्जिश करने से रत कहते हैं ब्लड को, खून को, उसका दौरा जो है वो सर्कुलेशन तेज़ होगा, तेज़ थींदो, तेज़ होगा। पघर निकिरंदो, पसीना निकलेगा ऐं सेहत सुठी रहंदी और सेहत जो है वो अच्छी रहेगी। क्वेश्चन नंबर थ्री सॉरी फोर, पाणी कहिड़ो कुतुब आणजे? पानी कैसा कुतुब कहते हैं इस्तेमाल करने को, आणजे आना चाहिए। पानी कैसा कुतुब लाना चाहिए यानी कैसा पानी इस्तेमाल करना चाहिए? इसका आंसर है पाणी खे पाणी खे, पानी को काढ़े यानी कि उसको उबालें, ठारे ठंडा करें ऐं छाणे और छाने पोइ कुतुबु आणिजे। पानी को बॉयल करें, ठंडा करें और उसको छाने, फिर उसके बाद जो है वो छान कर कुतुब आणिजे इस्तेमाल करना चाहिए। ये क्वेश्चन नंबर फोर है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ जाइए। साफ़ ऐं सुठी हवा हासिल करण लाइ छा करणु घुरिजे? साफ़ और अच्छी हवा हासिल करने के लिए क्या करना चाहिए? नंबर इसका जवाब है क्वेश्चन नंबर फाइव का, साफ़ ऐं सुठी हवा हासिल करण लाइ ॿाहिरि खुली हवा में घुमण फिरण घुरिजे। साफ़ और अच्छी हवा हासिल करने के लिए बाहर खुली हवा में घूमना फिरना चाहिए। यहाँ पे हमारे वर्ड्स मीनिंग और क्वेश्चन आंसर जो है वो कंप्लीट हो गए।